हेलो स्टूडेंट्स, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपसे एग्जाम वाले दिन के लिए डिस्कस करना चाहता हूं। साल भर जिस दिन के लिए आप मेहनत करते हैं, आप ज़रूर चाहेंगे कि उस दिन आपकी परफॉर्मेंस बेस्ट आए। इस दिन आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपका एटीट्यूड और आपकी एनर्जी पीक पर होनी चाहिए। इसके लिए कुछ बातों का ध्यान रखें। Wake up early in the morning, लगभग पाँच से छः बजे के बीच सोकर उठ जाएं। रेडी होकर टाइमली एग्जाम सेंटर के लिए निकलें ताकि लास्ट मिनट हड़बड़ी को अवॉइड किया जा सके। भूखे पेट एग्जाम नहीं देना चाहिए, इसलिए कुछ लाइट ब्रेकफास्ट ज़रूर करके जाइए। Don't get tensed, एक विजयी मुस्कान के साथ आप अपने घर से निकलिए। एग्जाम के दौरान अगर आपको पेपर डिफिकल्ट लग रहा हो तो अपना हौसला नहीं खोएं। यकीन मानिए, ऐसी स्थिति में पेपर सभी को डिफिकल्ट लग रहा होता है। कुछ सेकंड्स के लिए आप अपनी आंखें बंद करके पेपर से अपने आप को कट ऑफ करके खुद को कंट्रोल करने की कोशिश करें और फिर अपना मेंटल बैलेंस बनाए रखते हुए सही क्वेश्चन की पहचान करें और उन्हें सॉल्व करें। ऐसे पेपर में स्कोर करने का यही तरीका होता है। फर्स्ट पेपर के बाद सेकंड पेपर से पहले, यानी दोनों पेपर्स के बीच के गैप में फर्स्ट पेपर के बारे में किसी से डिस्कस न करें। खुद भी उस पेपर के बारे में कोई थॉट दिमाग में न लाएं। इस दौरान हल्का लंच लें, जैसे दाल चपाती, दाल चावल आदि, लेकिन फ्राइड या फास्ट फूड खाने से बचें। किसी कूल प्लेस में थोड़ा सा रेस्ट करें और फिर टाइमली सेकंड पेपर के लिए चले जाएं। अगर फर्स्ट पेपर आपकी एक्सपेक्टेशन के अनुरूप नहीं भी हुआ हो तो भी सेकंड पेपर पूरी पॉजिटिविटी और एनर्जी के साथ दें, क्योंकि रिजल्ट तो दोनों पेपर्स के क्यूमुलेटिव परफॉर्मेंस से ही बनता है और ऐसी स्थिति में सेकंड पेपर में आपके पास बाउंस बैक करने का पूरा मौका होता है। मेरा एक्सपीरियंस है कि ये छोटी छोटी बातें स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस में बहुत बड़ा चेंज ला देती हैं। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि JEE Advanced के एग्जाम का ये दिन आपकी ज़िंदगी का एक खुशनुमा यादगार दिन बन जाए। Thank you very much, wish you all the best.